हेलो दोस्तो वैलकम तुदा क्रेजी अन्बॉक्सर यूटूब चैनल दोस्तो आज आपके लिए लेकर आ गया हूं मैं रिमॉट कंट्रोल बस की अन्बॉक्सिंग आप देख सकते हैं इसका बॉक्स मेरे पास है और यह काफी अमेजिंग और काफी लंबी बस है आप देख सक रेडियो कंट्रोल बस सीरीज रेडियो कंट्रोल और दिखते हैं इसमें इदर फीचर्स लिखे हुए हैं फुल फंक्शन लाइट भी दिए है और स्पीड यान कि यह काफी हाइश्पीड बस लगते है मेरे को इधर की साइड यह बस ऊपर से देख सकते हैं और बॉक्स के पीछे बस की पिच्चर बनाई हुई है और इधर की साइड हमें दिखाए हुआ है कि बस में बैटरी वगरा कैसे लगाने तो चलिए जल्जी से इसकी अन्बॉक्सिंग करते हैं तो यहां पर बॉक्स की स्टार्टिंग में हमें इसकी एक रीचार्जेबल बैटरी जो की 700 एमेज के और 4.8 वाल्ट के देखने को मिल जाती है और साथ में एक चार्ज दियो और सबसे अच्छी बात ही है कि इनो ने इसमें अडेप्टर भी दिया हुआ है तो इनको रखते हैं साइड में और बस को जल्दी से बाहरा निकालते हैं मैं काफी एकसाइड हुआ तो कि य लगाई हुए हैं दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें ही यह काफी बस काफी अमेजिंग लग रही काफी डीलक्स वाली इसमें मुझे फीलिंग आ रही है और दोस्तों अगर आपको यह बस घरिंदे हैं तो यह एमेजॉन पर सिर्वन ट्रॉपल नाइन के अवैलेबल हैं लिक मैंने डेस्क्रिप्शन में दिया हुआ है तो चलिए जल्दी से इनके इस क्रूज को खोल कर मैं इस बस को बाहर निकालता हूं और जब तक के लिए आप अगर हमारी चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्स्क्राइब कर दीजिए और अगर आपको वीडियो अच्छी दिया हुआ है चार करते हैं नीचे से यहां पपर ये लेफ्टाइट की लिए रहां पर कवायग दिया हुआ है तो इनको इनको निकाल के लग देते हैं साइड में और इधर दिया हूँ है on off का switch आप देख सकते हैं और इधर इसकी batteries लगती है और यह दियो हैं पीछे के wheels जिनसे की motors इसके अटेच है और दोस्ते हैं पर wheels इनके यहां पर वील्स के उपर भी इन्होंने काफी अच्छी rubber की quality दियो है जिससे की फ्लोर पर चलाएंगे कहीं पर भी तो अच्छी ग्रिप मिलेगी और यह जो इसका गोल्डन कलर है न मुझे काफी अच्छा लागा यह इसको पूरा डीलक्स लुक इन्होंने दियो है फ्रेंट से आप देख सकते हैं यहां पर दो मिरर दियो है और यह मिरर फ्लेक् लाइटे की बात करें तो काफी अच्छी प्लास्टिक से नो ने बनाई हुए ऐसा नहीं है कि काफी ठीले हलकी लोकल प्लास्टिक और ऊपर की तरफ यहां पे एसीद दिया हुआ है और पीछे की तरफ देखें तो इधर भी नोने दो लाइटे दिऊ हुए और पीछे वाल रिमॉट कंट्रो स्टिर को लिए ओर दोस्तरि में डूल जैंट्री स्टेरंंग वाले रिमॉट di याह निकि इसमें सेंसर्अ लगे होुए जो कि ग्र्याविट के टो आभ यह अवं ऐसे करोगे तो बस बी उर्टिक लैफ्ट लेफ्ट मुव कर जाएगे और अकर आप सिट स्टेरिंग वील को ऐसे करोगे तो बस भी राइट की तरब मुव करें जो कि काफी अमेजिंग बात है इधर इसका ओन अफ सुच दिया हुआ है इधर इसमें सैल लगते हैं और एक दो और तीन इनों ने बटन दियो है तो जल्दी से इस बस में बैट इस इंस्टॉल करते हैं रिफिस में सैल डालते हैं और फिर इसको चला के देखते हैं कि कितना अमीजिंग ये वर्फ करती है तो फ्रेंड इसबस में यह मुझे सबसे best पार ही इस बस की तो चलो इस बस को करते हैं पहले यहां से ओन ओके तो यह ओन ही और फिर इस रिमोट को करते हैं हम यहां से ओन तो अच्छा एक वी बटन दिया हो जिदा इसको प्राइज करते हैं तो यह लाइट चलती है अब यह पता नहीं है ओन का है या ओफ का है तो इस वाले बटन को प्राइज करके देखते हैं क्या होता है ओके इस वाली बटन से बस आगे चलती है तो इस वाले बटन से बस आप तो मैं आपको सबसे पहले ना यह आगे के जो लैफ्ट राइट के पटेंड इनका फंक्शन देखा देता हूं ऐसे करके आप देख सकते हैं जब मैं इस रिमाट को ऐसे लैफ करूंगा तो आप देख सकते हैं जो वील से लैफ्ट की साइड होगे क्योंकि ग्रैविटी इसमे बिखो यह रैफ्ट यह राइट तो जाब हम इसको चलाइगे हम यह को है से पकड़ते हिए है आगे यह पीछे ऐसे लैट एसे राइट और लाइट का लाइट का फंक्शन से है तो आगे प्रैस करते हैं तो आगे लेट ज़लते ano за ली 20 काफी अच्छी 1 जलिए और फिछ देखते हैं इस्तों इस जल्टी नहीं जलती तो दो too तो इसकी पीछे वाली लाइट तो नहीं जलती समुहरे आगे काम करते हैं। फ्लोर पर चला के देखते हैं। झाल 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 तो दोस्तों आप में देखा ये बस कितना आमेजिंग वक करते हैं तो इसकी जो सबसे खास बात मुझे लगी ना कि ये आमेजिंग इन्होंने प्रोडेक्ट बनाओ तो इसके लुक्स के लिए मैं इसको 10 on 10 देना चाहूंगा और उपर से जब ये चलती है ना वर्क करते हैं काफी अच्छे क्यूंकि काफी स्मूथ लिवक करती है और दोस्तों ये अमेजन पर से 2,000 रुपे की मिलते तो मुझे ल मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए बाए बाए